Cook With Nishi में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अलग तरीके का डिश। हाँ जी, सर्दियों में पालक तो सभी खाते होंगे, लेकिन आज मैं बनाने जा रही हूँ एक पालक करी। ये खाने में बहुत ही यमी लगता है और ये मैं बनाऊँगी बहुत ही झटपट सा और बहुत ही टेस्टी लगेगा। एक बार ट्राई कीजिएगा मेरी रेसिपी, बहुत ही मज़ा आएगा खाने में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। तो देखिए यहाँ पे हमने पानी लिया है, तो हम ज़्यादा बना रहे हैं तो हम ज़्यादा पानी लिया है हमने। तो देख सकते हो यहाँ पे एक पतीला पानी लिया है हमने और उस पतीले में हमने भर के पानी लिया है, ठीक है। तो पानी अच्छे से गर्म हो जाए तब हम यहाँ पे पालक डालेंगे। तो पालक हमने एक के जी लिया है, आप कम बना रहे हो तो आप कम डाल सकते हो। मैंने यहाँ पे एक के जी पालक लिया है और मैं इस पानी में इसे डिप कर दूँगी। पालक आपको देखने में लग रहा होगा ये बहुत ज़्यादा है, लेकिन पालक बहुत ही जल्दी गल जाता है और बहुत ही कम हो जाता है, इसलिए मैंने एक के जी लिया है और देख सकते हो आप बहुत ही कम हो जाएगा ये गल के। तो हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है, हाई फ्लेम पे इसे पाँच से छः मिनट बस कुक करना है। बस अच्छे से थोड़ा सा सॉफ्ट करना है, हमें ओवर कुक नहीं करना है, नहीं तो अच्छे से ये अच्छा नहीं बनेगा, ठीक है। तो देखिए पाँच से छः मिनट हमें इसे कुक करेंगे। तो चार मिनट हो गया है और थोड़ी देर कुक कर लेते हैं इसे। और देखिए अच्छे से ये सॉफ्ट हो गया है। तो अब हम इसे ज़्यादा नहीं पकाएंगे। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं, गैस को ऑफ कर देते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने लिया है ठंडा पानी और ठंडा पानी में मैं इसे निकाल लूँगी। इससे क्या होता है, जो हमारा पालक का कलर होता है वो चेंज नहीं होता है। और अब हम इसे पीस के तैयार कर लेंगे। इसे बिल्कुल ही पानी नहीं डाल के पीसिएगा, पानी इसमें नहीं डाल के पीसिएगा, नहीं तो अच्छे से बनेगा नहीं, ठीक है। तो देखिए हमने पीस के तैयार कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसका मसाला पीस के तैयार कर लेंगे जो इसके अंदर मसाला जाएगा। तो यहाँ पे मैंने तीन बड़ा टमाटर लेके इसमें डाल दिया है, तीन टमाटर है, ठीक है। यहाँ पे हमने तीनों को अच्छे से काट के डाल दिया है। फिर एक प्याज है, एक मीडियम साइज़ का इसमें मैंने प्याज डाला है, उसे भी अच्छे से छोटा-छोटा काट दिया है, क्योंकि हमें पीसना ही है तो हमें उतना ज़्यादा छोटा नहीं करना है। और यहाँ पे देखिए अदरक और लहसुन मैंने यहाँ पे दस से बारह लहसुन है और दो इंच यहाँ पे अदरक मैंने अच्छे से काट लिया है और दो यहाँ पे ग्रीन चिली है, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। फिर हम डालेंगे यहाँ पे हरा धनिया, यहाँ पे हम थोड़ा सा डाल देंगे और हम इसे पीस के तैयार कर लेंगे। तो चलिए अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक पैन ले लेंगे और यहाँ पे हम घी डालेंगे। आप चाहो तो यहाँ पे तेल भी डाल सकते हो, लेकिन ये घी में बहुत ही यमी लगता है, ट्रस्ट मी, ये घी में बनाइएगा तो मज़ा आ जाएगा खा के। तो देखिए घी अच्छे से मेल्ट हो जाए तब हम यहाँ पे अंडा को, देखिए उबला हुआ अंडा है, बॉइल्ड अंडा है, तो यहाँ पे हम घी में अच्छे से इसे डाल देंगे काट के। तो देख सकते हो मैं कैसे काट रही हूँ, अच्छे से चाकू से लंबा लंबा सा इसे काट लीजिएगा और इससे क्या होगा, जो हमारा मसाला हो इसके अंदर बहुत ही अच्छे से चला जाएगा। और अब हम घी में इसे थोड़ी देर भूनेंगे। थोड़ी देर बाद भूनने के बाद हम इसमें मसाला डालेंगे। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ रेड चिली पाउडर, हाँ जी लाल मिर्च पाउडर, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाएगा इसके अंदर। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ हल्दी पाउडर, थोड़ा सा, थोड़ा थोड़ा करके डालिएगा, एकदम ज़्यादा मसाला मसाला नहीं कर दीजिएगा, उससे ख़राब हो जाएगा। और यहाँ पे हम नमक डालेंगे, थोड़ा सा नमक का टेस्ट आ जाता है इसके अंदर और बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाएगा। और अब हम इसे मीडियम फ्लेम पे अच्छे से इसे भूनेंगे थोड़ी देर, एक से दो मिनट अच्छे से भुनिएगा तभी अच्छा टेस्ट आएगा और बहुत ही अच्छा सा खुशबू आने लगा है। और देख सकते हो मसाला अंदर जा रहा है, जो हमने कट लगाया ना उससे क्या होता है मसाला अंदर भी जाएगा और जब हम ग्रेवी में डालेंगे तो उससे भी मसाला इसके अंदर अच्छे से चला जाएगा। तो देखिए अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमने एक कढ़ाई ले लिया है। कढ़ाई में अब हम यहाँ पे गरम मसाला डालेंगे। खड़ा गरम मसाला जो होता है ना उसको हम पूरा डाल देंगे। और देख सकते हो यहाँ पे मैं जीरा डालूंगी आधी छोटी चम्मच के करीब और यहाँ तेज़ पत्ता डालूंगी दो, ठीक है। और अब हम इसे हाई फ्लेम पे ही अच्छे से चटकने देंगे, अच्छे से भुनेंगे। तब यहाँ पे हम एक प्याज डाल देंगे। देख सकते हो मैंने अच्छे से चॉप करके इसके अंदर डाला है। ये भुना हुआ प्याज इसके अंदर बहुत ही टेस्टी लगता है, तो एक प्याज ज़रूर डालिएगा इसके अंदर और अच्छे से इसे भुनिएगा। तो देख सकते हो इसे हमें एकदम अच्छा सा गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। ऐसा नहीं है कि थोड़ा ही भुनेगा तो अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। देख सकते हो गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो जो हमने मसाला बना के तैयार किया था, जो हमने पीस के तैयार किया था, वो इसके अंदर हम पूरा मसाला डाल देंगे और अच्छे से इसे भूनेंगे अब मसाले को। तो देखिए मसाला हम मीडियम फ्लेम पे अच्छे से भूनेंगे, इसी में टेस्ट है। अगर इससे अच्छे से भूनिएगा ना तो बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा। तो इसे बहुत ही पेशेंस से भूनिएगा, इसे जितना अच्छा से भूनिएगा ना उतना ही यमी बनेगा। तो देख सकते हो यहाँ पे मैं नमक डाल रही हूँ स्वाद अनुसार, अपने स्वाद अनुसार आप नमक डालिएगा और अच्छे से इसे मिक्स करेंगे और फिर इसे लगातार भूनते रहेंगे जब तक इसका तेल जो है सेपरेट ना हो जाए, तेल इसका साइड ना हो जाए। और यहाँ पे हम थोड़ा सा तीखापन के लिए डाल रहे हैं रेड चिली पाउडर, आप स्किप कर सकते हो, आप ज़्यादा तीखा नहीं खाना पसंद करते तो। यहाँ पे मैं धनिया डालूंगी आधी छोटी चम्मच के करीब और यहाँ पे आधी छोटी चम्मच के करीब यहाँ पे हल्दी पाउडर डालेंगे और फिर अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। और अब फिर से हम इसे भूनेंगे थोड़ी देर मीडियम फ्लेम पे अच्छे से भूनते रहेंगे जब तक इसका सेपरेट ना हो जाए तेल। तो देख सकते हो अच्छे से ये भून चुका है, कलर क्या मस्त आ गया है। तो हमें ऐसा ही कलर चाहिए था, हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है। और देखिए तेल भी सेपरेट हो गया अच्छे से। तो अब हम यहाँ पे जो पिसा हुआ हमारा पालक है वो हम इसमें डाल देंगे और सारा पालक को इसके अंदर हम डाल देंगे। और हमने बताया था ना कि पानी नहीं डाल के पीसिएगा, नहीं तो क्या होगा, पानी डाल के इसे पीस दीजिएगा तो क्या होगा, ये जब इस टाइम डालिएगा ना इसके अंदर तो बहुत ही ज़्यादा छींटा उड़ेगा, फिर आप बनाओगे और पागल हो जाओगे, चारों तरफ गंदा हो जाएगा। इसलिए मैंने बोला था कि इसमें पानी नहीं डालिएगा। और पालक बहुत ही आसानी से ऐसे ही पीस जाता है, इसके अंदर पानी डालने का ज़रूरत नहीं है। तो देखिए इसे हाई टू मीडियम फ्लेम पे अच्छे से इसे भूनेंगे। दो से तीन मिनट बाद देखिए कितना मस्त कलर आ गया है। तो अब हम यहाँ पे डालेंगे बटर। हाँ जी, थोड़ा सा बटर डाल दीजिएगा अगर आपके पास हो तो ज़रूर डालिएगा, क्योंकि पालक के साथ बटर बहुत ही यमी लगता है। अगर नहीं डालना चाहते हो तो स्किप कर सकते हो, ठीक है।
और यहाँ पे देखिए मैं लगातार चलाते हुए अच्छे से मेल्ट हो जाए बटर तब तक मिलाऊँगी। और देखिए अच्छे से ये जो कढ़ाई है अच्छे से छोड़ दिया है पालक और बहुत ही अच्छे से भुन गया है पालक। तो अब हम यहाँ पे पानी डालेंगे। तो देख सकते हो पानी मैंने डाला है, जो हमने पा, पालक बॉयल किया है ना उसी का पानी डाला है। आप पानी फेंक मत दीजिएगा, थोड़ा सा पानी निकाल लीजिएगा जितना आपको डालना है तब फेंकिएगा, ठीक है। और देखिए जितना हमें पानी डालना है, जितना हमें ग्रेवी चाहिए उतना हमने डाल दिया है इसके अंदर। आपको भी जितना ग्रेवी चाहिए आप उस हिसाब से डाल सकते हो। और देखिए एक उबाल आने के बाद यहाँ पे हम क्रीम डालेंगे। तो देख सकते हो हाफ कप के करीब यहाँ पे क्रीम था, ये घर का बना हुआ क्रीम था, आप चाहो तो मार्केट का भी डाल सकते हो। ये मलाई जो होता है ना दूध का, वो हमने इसके अंदर डाला है हाफ कप के करीब। और अच्छे से इसे मिक्स करेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पे। तो देख सकते हो अच्छा सा कलर आ गया, क्रीम डालते ही बहुत ही रिच कलर आ जाता है। तो एक उबाल आने के बाद अच्छे से जब क्रीम मिल जाए तब हम यहाँ पे जो अंडा है हमने अच्छे से भून के रखा था अंडा, वो इसके अंदर हम डाल देंगे। और देखिए अच्छा सा उबाल आने के बाद इसे हम लगातार चलाते रहेंगे, दो से तीन मिनट इसे और पकाएंगे तो इससे अच्छा सा टेस्ट आ जाएगा। और यहाँ पे हम थोड़ा सा धनिया डाल देंगे, धनिया पत्ता, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाता है। धनिया तो हर चीज़ में अच्छा लगता है। तो अब हम इसे मिक्स कर देंगे और इसे थोड़ी देर एक मिनट और पकने देंगे। तो चलिए बन गया है, गैस को ऑफ कर देंगे। बिना तड़का लगे ये बिल्कुल ही अच्छा नहीं लगेगा, तो तड़का ज़रूर लगाइएगा। तो यहाँ पे देखिए हमने तो दो चम्मच के करीब हमने यहाँ पे घी डाल दिया है। घी अच्छे से मेल्ट हो गया है। तब यहाँ पे हम एक छोटी चम्मच के करीब यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर और सूखा दो लाल मिर्च डाल के इसे अच्छे से तड़का लगा के इसमें इसके अंदर हमने डाल दिया है। और देखिए डालते हैं इसे किसी बर्तन से ढक दीजिएगा और पाँच मिनट बाद हम इसे चेक करेंगे। और देख सकते हो क्या मस्त कलर आ गया है और खुशबू तो पूछिए नहीं, इतना अच्छा आ रहा है कि पूछिए ही नहीं। तो इस रेसिपी को ज़रूर बनाइए और मेरे साथ कमेंट में शेयर कीजिए कि कैसा बना था और आपको कैसा लगा था। बहुत ही इजी रेसिपी है और बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। इस ठंडी में इसे ज़रूर बनाइए और मुझे भी बताइएगा कि कैसा लगा था। मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.